पाठ चार, शब्द विचार, मॉर्फोलॉजी। वर्णों का ऐसा मेल जिसका अर्थ हो, वही शब्द कहलाता है, जैसे कमल और कलम। वर्णों के क्रम बदल देने से शब्द बदल गया है। मकल क्रम में रखें तो ये शब्द नहीं कहलाएगा, क्योंकि इसका कोई अर्थ नहीं है। नीचे लिखे शब्दों को पढ़िए। खरगोश, ख जमा अ जमा र जमा अ जमा ग जमा ओ जमा श जमा अ बराबर खरगोश। र जमा अ जमा ख जमा अ जमा ग जमा ओ जमा श जमा अ बराबर रखगोश। कमल, क जमा अ जमा म जमा अ जमा ल जमा अ बराबर कमल। म जमा अ जमा ल जमा अ जमा क जमा अ बराबर मलक। बादल, ब जमा आ जमा द जमा अ जमा ल जमा अ बराबर बादल। द जमा अ जमा ल जमा अ जमा ब जमा आ बराबर दलबा। ऊपर दिए गए शब्दों में सभी शब्द वर्णों के समूह हैं, परंतु खरगोश, कमल और बादल वर्णों के सार्थक समूह हैं, अर्थात इनका अर्थ है और रखगोश, मलक और दलबा का कोई अर्थ नहीं निकलता, इसलिए इन वर्णों के समूहों को शब्द नहीं कहा जाएगा। दो या दो से अधिक वर्णों के मेल से बने सार्थक ध्वनि समूह को शब्द कहते हैं। शब्दों का वर्गीकरण। शब्दों का वर्गीकरण चार प्रकार से किया जाता है। शब्द रचना के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर, अर्थ के आधार पर, व्याकरणिक प्रकार्य के आधार पर। एक, रचना या बनावट के आधार पर। रचना या बनावट के आधार पर शब्दों के तीन भेद हैं: रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़ शब्द। का रूढ़ शब्द। जो शब्द परंपरा से किसी विशेष अर्थ के लिए प्रचलित हों और जिनके टुकड़े करने पर कोई अर्थ न निकले, वे रूढ़ शब्द कहलाते हैं, जैसे पेड़, कल, आदमी, पशु आदि। ख यौगिक शब्द। दो या दो से अधिक शब्दों या शब्दांशों के मेल से बने शब्दों को यौगिक शब्द कहते हैं। जैसे प्रधान जमा मंत्री बराबर प्रधानमंत्री, बैल जमा गाड़ी बराबर बैलगाड़ी, विद्या जमा आलय बराबर विद्यालय, चाय जमा वाला बराबर चाय वाला। ग योग रूढ़ शब्द। जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों या शब्दांशों के मेल से बने हों, पर किसी विशेष अर्थ को दर्शाते हों, वे योग रूढ़ शब्द कहलाते हैं। जैसे दशानन, दश, दस जमा आनन, मुख, अर्थात दस मुख वाला। यह शब्द साधारण अर्थ में न आकर रावण के लिए ही रूढ़ हो गया है। योग रूढ़ शब्दों के कुछ उदाहरण हैं। पंकज, लंबोदर, नीलकंठ आदि। दो, उत्पत्ति के आधार पर। उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के पाँच भेद हैं। उत्पत्ति के आधार पर तत्सम शब्द, तद्भव शब्द, देशज शब्द, विदेशी शब्द, संकर शब्द। क तत्सम शब्द। संस्कृत भाषा के जो शब्द हिंदी में ज्यों के त्यों बिना बदले प्रयुक्त होते हैं, वे तत्सम शब्द कहलाते हैं, जैसे रात्रि, ज्येष्ठ, क्षेत्र, कर्म, अग्नि, पवन आदि। ख तद्भव शब्द। संस्कृत भाषा के जो शब्द परिवर्तित होकर हिंदी भाषा में प्रयोग किए जाते हैं, तद्भव शब्द कहलाते हैं, जैसे रात, जेठ, खेत, काम, आग, पौन आदि। कुछ तत्सम शब्दों के तद्भव रूप इस प्रकार हैं। तत्सम, तद्भव, अश्व, घोड़ा, आम्र, आम, हस्त, हाथ, मृत्तिका, मिट्टी, सर्प, सांप, मयूर, मोर, स्वर्ण, सोना, अश्रु, आँसू, ओष्ठ, ओठ, कर्ण, कान, भ्राता, भाई, मस्तक, माथा, साय, श्याम, मातुल, मामा, अंगुष्ठ, अंगूठा, अद्य, आज, मुख, मुँह, शत, सौ, घट, घड़ा, गृह, घर, अग्नि, आग। ग। देशज शब्द, वे शब्द जो क्षेत्रीय प्रभाव से आवश्यकता अनुसार निर्मित होकर प्रचलित हो गए हैं, देशज शब्द कहलाते हैं। जैसे जूता, झुग्गी, डिबिया, लकड़ी, खिड़की, पगड़ी आदि। घ। विदेशी शब्द। समय समय पर भारत में अनेक जातियाँ आईं जो अपने साथ अपनी अपनी भाषाएँ लाईं। उनके प्रभाव से हिंदी शब्द भंडार में अनेक विदेशी भाषाओं के शब्द आ गए। ऐसे शब्द विदेशी शब्द कहे जाते हैं, जैसे डॉक्टर, स्टेशन, कानून, जहाज़, चाय। हिंदी में प्रयोग किए जाने वाले कुछ विदेशी शब्द इस प्रकार हैं। अंग्रेज़ी, company, engineer, cup, car, college, cricket, clerk, gas, chocolate, जज, jail, tie, tyre, telephone, manager, motor, cinema, school, mill, diary, nurse, driver, inch, bench, football, अरबी, आज़ाद, इशारा, औरत, इनाम, कानून, मुहावरा, मेहनत, शर्त, शतरंज, सबूत, मरीज़, हिस्सा, मस्जिद, फौरन, हिसाब, जुर्माना, तकदीर, दफ्तर, मतलब, सुबह, मोहल्ला, नकल, बाकी। फारसी, आदमी, आसमान, कारीगर, कमर, खरीद, खून, गर्दन, गुब्बारा, गुलाब, ज़मीन, जहर, शहद, शादी, शिकार, सरकार, सितार, याद, दूर, अनार, चपरासी, चापलूसी, दंगल, नमक। पुर्तगाली, कनस्तर, गमला, गोदाम, चाबी, तौलिया, कमरा, नीलाम, फीता, बाल्टी, संतरा, तंबाकू, मेज, गोभी, साबुन आदि। तुर्की, तोप, लाश, चाकू, कैंची, गलीचा, उर्दू, बंदूक, चेचक, बहादुर, तौलिया, चाबी आदि।
फ्रांसीसी, अंग्रेज़, कारतूस, कूपन, काजू, जापानी, रिक्शा, चीनी, चाय, लीची, रूसी मिक्सपुतनिक वोदका, मलय, खोपरा, डच, तुरूप, बम। ण, संकर शब्द। हिंदी में दो भाषाओं के शब्दों के मेल से बने शब्द भी मिलते हैं, जिन्हें संकर शब्द कहा जाता है, जैसे सजावट कक्ष, सजावट हिंदी जमा कक्ष संस्कृत, मांग पत्र, मांग हिंदी जमा पत्र संस्कृत, घड़ी साज, घड़ी हिंदी जमा साज अरबी, वर्षगांठ, वर्ष संस्कृत जमा गांठ हिंदी, योजना कमीशन, योजना संस्कृत जमा कमीशन अंग्रेज़ी, बेसमझ, बे अरबी जमा समझ हिंदी, बीमा पॉलिसी, बीमा अरबी पॉलिसी अंग्रेज़ी, रेलगाड़ी, रेल अंग्रेज़ी जमा गाड़ी हिंदी, टिकट घर, टिकट अंग्रेज़ी जमा घर हिंदी, रेल यात्रा, रेल अंग्रेज़ी जमा यात्रा संस्कृत। तीन, अर्थ के आधार पर। अर्थ के आधार पर शब्दों के चार प्रकार हैं। क, एकार्थी शब्द यूनिवोकल। ख, अनेकार्थी शब्द पोलिसेमस। ग, पर्यायवाची शब्द सिनोनिम्स। घ, विलोम या विपरीतार्थक शब्द एंटोनिम्स। क, एकार्थी शब्द। जिन शब्दों का अर्थ सदा एक सा रहता है उन्हें एकार्थी शब्द कहा जाता है, जैसे अथवा, यथा, रेडियो, एक्सरे। ख, अनेकार्थी शब्द। कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो प्रयोग के अनुसार विभिन्न परिस्थितियों में भिन्न भिन्न अर्थ देते हैं, उन्हें अनेकार्थी शब्द कहते हैं, जैसे अंबर, आकाश, कपड़ा, कर, हाथ, हाथी की सूंड, टैक्स, क्रिया का रूप। ग, पर्यायवाची शब्द। जिन शब्दों के अर्थ में समानता हो उन्हें पर्यायवाची शब्द कहते हैं, जैसे कमल, जलज, पंकज, सरसिज, वारिज आदि। घ, विलोम शब्द। कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो विपरीत अर्थ या भाव प्रकट करते हैं, उन्हें विलोम शब्द या विपरीतार्थक शब्द कहते हैं। जैसे ऊंच नीच, दिन रात, जन्म मरण आदि। इन शब्दों को आप आगे विस्तार पूर्वक पढ़ेंगे। व्याकरणिक प्रकार्य के आधार पर शब्द जब वाक्य में प्रयुक्त होते हैं तब वे कोई ना कोई व्याकरणिक प्रकार्य करने लगते हैं और पद कहलाते हैं। पद के रूप में प्रयुक्त शब्द अन्य पदों के साथ जुड़ा रहता है। व्याकरणिक प्रकार्य के आधार पर शब्द दो प्रकार के होते हैं, विकारी और अविकारी। एक, विकारी शब्द। जिन शब्दों में लिंग, वचन, पुरुष या काल के अनुसार विकार या परिवर्तन आता है, उन्हें विकारी शब्द कहते हैं। विकारी शब्द चार प्रकार के हैं। क, संज्ञा, नाउन। ख, सर्वनाम, प्रोनाउन। ग, विशेषण, एडजेक्टिव। घ, क्रिया, वर्ब। दो, अविकारी शब्द। जिन शब्दों के रूप में कभी परिवर्तन नहीं होता और जो हमेशा मूल रूप में ही वाक्य में प्रयुक्त होते हैं, उन्हें अविकारी शब्द अव्यय कहते हैं। अविकारी शब्द चार प्रकार के हैं। क, क्रिया विशेषण, एडवर्ब। ख, संबंध बोधक, प्रेपोजिशन। ग, समुच्चय बोधक, कंजक्शन। घ, विस्मयादिबोधक, इंटरजेक्शन। शब्द विकारी, अविकारी। विकारी संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया। अविकारी क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादिबोधक। हमने सीखा वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। शब्द भेद के चार आधार हैं। रचना का आधार, स्रोत अथवा उत्पत्ति का आधार, अर्थ का आधार एवं प्रयोग का आधार। रचना के आधार पर शब्द तीन प्रकार के हैं, रूढ़, यौगिक और योग रूढ़। स्रोत अथवा उत्पत्ति के आधार पर शब्द पांच प्रकार के होते हैं, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशी और संकर। अर्थ के आधार पर शब्दों के चार भेद होते हैं, एकार्थी, अनेकार्थी, समानार्थी, विपरीत अर्थी। प्रयोग के आधार पर शब्द के दो भेद होते हैं, विकारी और
अनेकार्थिक शब्द वर्ड्स विद वेरियस मीनिंग्स.
हिंदी में अनेक शब्द ऐसे हैं जिनके एक से अधिक अर्थ होते हैं और उनका प्रसंग बदलने पर अलग-अलग अर्थ निकलता है। इन शब्दों को अनेकार्थी शब्द कहते हैं। आइए कुछ अनेकार्थी शब्दों का अध्ययन करें। शब्द अर्थ। अर्थ मतलब प्रयोजन, व्याख्या, धन। अपवाद, निंदा, कलंक, नियम के विरुद्ध। अंक, गोद, संख्या, नाटक का अंक। अंबर, आकाश, वस्त्र। अर्क, सूर्य, कपड़ा, आकाश, एक प्रकार का पौधा। अपेक्षा, तुलना, आवश्यकता, आशा। अरुण, लाल, सूर्य, सूर्य का सारथी। अनंत, आकाश, विष्णु, ईश्वर, शेषनाग आदि प्रारंभ वगैरह। आराम, सुख चैन, बगीचा, किसी रोग का दूर होना। आम, सामान्य, एक फल। कनक, सोना, गेहूं, धतूरा। कर, हाथ, हाथी की सूंड, टैक्स, किरण। काल, समय, यमराज, मृत्यु, शिव। काज, पवित्र कार्य, काम, कमीज का काज। कुल, वंश, सब, गोत्र, घर। कुशल, सुखी, चतुर, सुरक्षित, खर, प्रखर, बगुला, गधा। गुण, स्वभाव, शील, विशेषता, कौशल। गुरु, अध्यापक, भारी, श्रेष्ठ, बड़ा। घर, मकान, कुल, कार्यालय। घन, घना, बादल, हथौड़ा, भारी। चीर, वस्त्र, चीरना, रेखा, पट्टी। जल, पानी, जल जाना। जड़, मूर्ख, अचेतन, वृक्ष का मूल। जाल, चाल, षड्यंत्र, मछली पकड़ने का जाल। ठाकुर, स्वामी, ईश्वर, देवता, क्षत्रिय। ढाल, ढलान, अस्त्र शस्त्र रोकने का एक शस्त्र। तारा, नक्षत्र, आंखों की पुतली। तात, पिता, पूज्य, प्रिय, भाई। दर्शन, देखना, नेत्र, दर्शन शास्त्र, आकृति। दक्ष, कुशल, चतुर, अग्नि, प्रजापति। नव, नया, नौ, नवीन। नायक, नेता, नाटक का मुख्य पात्र, अभिनेता, सेना में एक पद। पद, चरण, शब्द, ओहदा, कविता का चरण। पय, दूध, पानी, अमृत। पक्ष, तरफ, पंख, दो सप्ताह, सहायक।
पाल, किनारा, रक्षक, पालन करने वाला, प्रकृति, स्वभाव, मूलावस्था, कुदरत, प्रसाद, हर्ष, कृपा, अनुग्रह, ईश्वर को अर्पित भोज्य पदार्थ जो बाद में बांटा जाता है। पानी, जल, मान, चमक, चाकू का काटने वाला भाग, लाभ, खाने का फल। भव, संसार, उत्पत्ति, शंकर। भृति, मूल्य, वेतन, नौकरी, मजदूरी। भूत, बीता हुआ, प्राण, पंचभूत, जिनमें सब कुछ बना है। भेद, रहस्य, फूट, भिन्नता, प्रकार। भोग, प्रारंभ, खाना, सुख दुख का अनुभव। मत, राय, संप्रदाय, निषेध, न। मधु, शहद, मीठा, वसंत, शराब। मित्र, दोस्त, सूर्य, मांग, चाह, मांगने की क्रिया, बालों के बीच बनाई गई रेखा। माल, धन संपत्ति, माला, पंक्ति। मुद्रा, सिक्का, रूप, मुख, नाम की मुहर। रंग, वर्ण, प्रेम, अभिनय का स्थान, दशा। रस, स्वाद, फलों का निचोड़, आनंद, सार। लय, स्वर का उतार चढ़ाव, डूबना, मिलना। लक्ष्य, निशाना, उद्देश्य। लाल, पुत्र, एक प्रकार का रंग, प्यारा। वर, दूल्हा, पति, चुनना, वरदान। वर्ण, अक्षर, जाति, रंग। वार, प्रहार, दिन, आक्रमण। विजया, दुर्गा, भाँग। विधि, रीति, तरीका, ब्रह्मा। विषम, भयंकर, कठिन, जो सम न हो। विषय, मजमून, भोग विलास, जिसके बारे में कुछ कहा जाए। वृत्ति, स्वभाव, नियत, छात्रवृत्ति, पेशा। शेष, शेषनाग, बचा हुआ। श्यामा, स्त्री, रात, राधा, यमुना, काले रंग की गाय। श्रुति, वेद, कान। श्री, सरस्वती, शोभा, धन, कांति, लक्ष्मी। शिखी, मोर, पर्वत, अग्नि। सार, तत्व, निष्कर्ष, लोहा, बल। सारंग, हंस, कामदेव, मोर, सांप, बादल। सोना, शयन, स्वर्ण। सूत, धागा, सारथी। हर, दूर करना, शिव। हरि, विष्णु, इंद्र, सूर्य, सर्प, बंदर। हल, खेत जोतने का यंत्र, समाधान।
दो, पर्यायवाची शब्द सिनोनिम्स। समान अर्थ वाले शब्दों को पर्यायवाची या समानार्थी शब्द कहते हैं, लेकिन हर पर्यायवाची शब्द की अपनी अर्थगत विशिष्टता होती है। शब्दों में से इस सूक्ष्म अर्थ भेद को हम इनके वाक्य प्रयोग से समझ सकते हैं, जैसे नयन, लोचन, नेत्र, दृग आदि शब्द आँख के पर्यायवाची हैं, लेकिन हम नयन का प्रयोग हर किसी की आँख के लिए नहीं कर सकते, क्योंकि नयन शब्द सदैव सुंदर और बड़ी-बड़ी आँखों के लिए प्रयोग किया जाता है, प्राय स्त्रियों की आँखों के लिए प्रयोग किया जाता है। इसी प्रकार पानी, जल, नीर पर्यायवाची शब्द हैं, किंतु गंगा जल को कभी भी गंगा नीर या गंगा पानी नहीं कहा जाता। अतः वाक्य प्रयोग में भी शब्द चयन में सावधानी बरतने की आवश्यकता होती है। बेल, वल्लरी, लता, तरु, वृक्ष, पेड़। शब्द पर्यायवाची आदर, सम्मान, प्रतिष्ठा, इज्जत। अंधकार, तम, अंधेरा, तिमिर, अंधकार। अरण्य, कानन, जंगल, वन। अतिथि, आगंतुक, मेहमान, अभ्यागत, पाहुना। अनुचर, सेवक, दास, नौकर, परिचारक। अमृत, सुधा, सोम, पीयूष, अमीय। अग्नि, ज्वाला, पावक, आग, अनल, वहनी। अहंकार, घमंड, अभिमान, दंभ, दर्प, मान। अनुपम, अनोखा, अतुल्य, निरुपम, अतुलनीय। अश्व, घोड़ा, तुरंग, हय, घोटक, बाजी। आकाश, नभ, गगन, व्योम, अंबर, आसमान। आँख, चक्षु, लोचन, दृग, नेत्र। आनंद, प्रसन्नता, हर्ष, उल्लास, प्रफुल्लता। असुर, दनुज, निशाचर, राक्षस, दानव। इच्छा, लालसा, चाह, अभिलाषा, कामना। इंद्र, सुरपति, देवेंद्र, सुरेश, सुरेंद्र। ईश्वर, परमात्मा, परमेश्वर, प्रभु, जगदीश। उचित, योग्य, उपयुक्त, समीचीन।
नदी, सरिता, प्रवाहिनी, तरंगिणी, तटिनी। निर्धन, गरीब, दरिद्र, कंगाल, रंक। निर्मल, शुद्ध, साफ़, स्वच्छ, पवित्र, विमल। पक्षी, खग, विहंग, विहंगम, द्विज, शकुनी। पवन, हवा, समीर, वात, वायु, अनिल। पत्थर, पाषाण, उपल, प्रस्तर। पुत्र, सुत, बेटा, तनय, आत्मज, नंदन। पुष्प, फूल, सुमन, कुसुम, प्रसून। पर्वत, भूधर, शैल, गिरी, अचल, नग। पेड़, तरु, वृक्ष, शाल, विटप, महिरूह। ब्राह्मण, विप्र, भूदेव, अग्रजन्मा, द्विज। ब्रह्मा, विधाता, विधि, लोकेश, अज। बिजली, चपला, दामिनी, चंचला, विद्युत। उत्तम, उत्कृष्ट, मुख्य, श्रेष्ठ, प्रधान। उपवन, फुलवाड़ी, बगीचा, वाटिका, उद्यान। कमल, अंबुज, नीरज, पंकज, जलज। किनारा, तट, तीर, कगार, कूल। कोयल, कोकिल, पिक, वनप्रिय, परभृत। कपड़ा, चीर, वस्त्र, परिधान, अंबर। कान, श्रवण, कर्ण, श्रोत्र। गंगा, मंदाकिनी, सुरनदी, भागीरथी, सुरसरी। गृह, आलय, सदन, भवन, निकेतन। चतुर, चालाक, निपुण, प्रवीण, कुशल। चांदनी, कौमुदी, ज्योत्सना, चंद्रिका। जल, नीर, अंबु, वारी, तोय, सलिल। जंगल, वन, कानन, अरण्य, विपिन। तलवार, खड़ग, कृपाण, असी, शमशीर। देव, सुर, देवता, अमर, निर्जर। दुख, कष्ट, व्यथा, क्लेश, पीड़ा। धनुष, धनु, चाप, कार्मुक, शरासन, कोदंड। ध्वजा, ध्वज, झंडा, पताका, केतु। रात्रि, रजनी, रात, निशा, यामिनी, रैन। लता, बेल, वल्लरी, वल्ली, विरुद्ध। लहर, तरंग, उर्मी, लहरी। वस्त्र, चीर, कपड़ा, वसन, परिधान, पट। विघ्न, रुकावट, अड़चन, बाधा, अंतराय।
विद्युत, तड़ित, चपला, बिजली, सौदामनी। वर्षा, बारिश, मेह, पावस। विष्णु, नारायण, माधव, हरि, गोविंद, लक्ष्मीपति। शत्रु, दुश्मन, बैरी, रिपु, अरि, परिपंथी। शरीर, तन, देह, काया, गात। शिव, शंकर, महेश, महादेव, पशुपति, नीलकंठ। सोना, स्वर्ण, कंचन, हेम, कनक। साधु, मुनि, संत, वैरागी, यति, संन्यासी। बादल, जलद, वारिद, मेघ, घन। मनुष्य, नर, मानव, मनुज, मानुष, पुरुष। मित्र, सहचर, हितैषी, सखा, साथी। मृग, हिरण, सारंग, कुरंग। मृत्यु, मौत, देहावसान, अंत, निधन। राजा, नरेश, नृप, नरपति, भूपति। सिंह, शेर, वनराज, मृगराज, केसरी। संसार, विश्व, भुवन, भव, जग, जगत। सुंदर, रमणीय, मनोरम, मनोहर, चारु। सरस्वती, वाणी, भारती, हंसवाहिनी। हाथ, हस्त, कर, पाणी। हनुमान, कपीश्वर, महावीर, पवनसुत, बजरंगबली। तीन, विलोम शब्द, एंटोनिम्स। वे शब्द जो विपरीत अर्थ देते हैं, विलोम शब्द या विपरीतार्थक शब्द कहे जाते हैं। दो शब्दों के अर्थ की स्पष्टता के लिए इनका प्रयोग उपयोगी सिद्ध होता है। सफ़ेद, काला, छोटा, लंबा। अगर शब्द एक वचन है तो उसका विलोम भी एक वचन में ही होता है और अगर शब्द बहुवचन में है तो उसका विलोम बहुवचन में होगा। तत्सम शब्दों का विलोम तत्सम, तद्भव का तद्भव और देशज का देशज ही होता है। जैसे प्रकाश तत्सम शब्द है, इसका विलोम अंधेरा न होकर अंधकार ही होगा तथा उजाला शब्द तद्भव है, अतः इसका विलोम अंधेरा होगा। जन्म का विलोम शब्द मृत्यु ही होगा तथा जीवन का मरण ही होगा। विकारी शब्दों का विलोम विकारी तथा अविकारी शब्दों का विलोम अविकारी शब्द ही होता है। आइए अब कुछ विलोम या विपरीतार्थक शब्दों का अध्ययन करें।
विपरीतार्थक अथवा विलोम शब्द। शब्द विलोम। अर्थ, अनर्थ, अमृत, विष, अभिमान, निर्भिमान, अस्त, उदय, अंकुश, निरंकुश, अनाथ, सनाथ, आवश्यक, अनावश्यक, आरोप, प्रत्यारोप, उग्र, शांत, उपकार, अपकार, एकार्थक, अनेकार्थ, कीर्ति, अपकीर्ति, कृतज्ञ, कृतघ्न, खरा, खोटा, गुप्त, प्रकट, अल्प, अति, अवकाश, व्यस्तता, अग्रज, अनुज, अवनति, उन्नति, अचेत, सचेत, आकार, निराकार, आस्तिक, नास्तिक, आमिष, निरामिष, उचित, अनुचित, उष्ण, शीत, औचित्य, अनौचित्य, कनिष्ठ, वरिष्ठ, क्रूर, कोमल, गरल, अमृत, गुरुत्व, लघुत्व, अनुकूल, प्रतिकूल, अवलंब, निरालंब, अधीन, स्वाधीन, अतीत, वर्तमान, अंधकार, प्रकाश, आकाश, पाताल, आहार, निराहार, आर्द्र, शुष्क, उत्थान, पतन, उल्लास, अवसाद, कटु, मधुर, क्रिया, प्रतिक्रिया, खंड, अखंड, गृहस्थ, संन्यासी, घृणा, प्रेम, घातक, रक्षक, जंगली, पालतू, तम, प्रकाश, दक्षिण, उत्तर, भूषण, दूषण, दुर्गम, सुगम, महात्मा, दुरात्मा, धूमिल, उज्ज्वल, युद्ध, शांति, पक्ष, विपक्ष, लक्षण, कुलक्षण, बलवान, निर्बल, शिष्य, गुरु, मनुज, दनुज, संक्षेप, विस्तार, यद्यपि, तथापि, साकार, निराकार, सूक्ष्म, स्थूल, विरोध, समर्थन, रुग्ण, स्वस्थ, संयम, असंयम, शोषक, पोषक, स्तुति, निंदा, दीर्घ, ह्रस्व, स्वजन, परिजन, दुष्चरित्र, सच्चरित्र, स्मरण, विस्मरण, नवीन, प्राचीन, हर्ष, विषाद, प्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष, परोक्ष, हानि, लाभ, जीवन, मृत्यु, जागृति, सुषुप्ति, तटस्थ, पक्षधर, दूर, समीप, दुर्जन, सज्जन, मिलन, विरह, दूधिया, मटमैला, यति, गति।
निरर्थक, सार्थक, रुदन, हास, पोषण, कुपोषण, शुल्क, निशुल्क, भूगोल, खगोल, श्वेत, श्याम, मूक, वाचाल, सरल, कठिन, रजनी, दिवस, विधवा, सधवा, स्वस्थ, अस्वस्थ, सुबोध, दुर्बोध, शिष्ट, अशिष्ट, सुलक्षण, कुलक्षण, संकल्प, विकल्प, सृष्टि, प्रलय, दुर्व्यवहार, सद्व्यवहार, सीतकार, चीत्कार, ध्वस्त, सुरक्षित, हर्ता, कर्ता, निष्क्रिय, सक्रिय, हेतु, अहेतु, परिहार्य, अपरिहार्य, जन्म, मरण, ठोस, तरल, दानव, देव, दिवाकर, निशाकर, मान, अपमान, सबल, निर्बल, योग, वियोग, नीरस, सरस, रीति, कुरीति, पदावनत, पदोन्नत, पदावनत, पदोन्नत, वरदान, अभिशाप, भोगी, योगी, शक, बेशक, मौखिक, लिखित, संधि, विग्रह, याचक, दाता, सदाचार, दुराचार, सेवक, स्वामी, शाकाहारी, मांसाहारी, लोक, परलोक, संदेह, निसंदेह, शरद, ग्रीष्म, सचेत, अचेत, दुर्गंध, सुगंध, स्वच्छ, अस्वच्छ, धन्य, धिक्कार, स्थापित, विस्थापित, निर्जल, सजल, हिंसा, अहिंसा, पराधीन, स्वाधीन, ज्ञात, अज्ञात, भूत, भविष्य, स्वगत, प्रकट, स्वतंत्र, परतंत्र, सुधाम, कुधाम, सृष्टि, नाश, संहार, हित, अहित, संस्कार, कुसंस्कार, ज्ञानी, अज्ञानी, सक्षम, अक्षम, सगुण, निर्गुण, सीमित, असीमित, स्वदेश, परदेश, हार, जीत, संभव, असंभव, ह्रस्व, दीर्घ, सृजन, संहार, सार्थक, निरर्थक, सादर, निरादर, सक्रिय, निष्क्रिय, स्थूलकाय, कृशकाय, संयोग, वियोग, हेय, स्तुत्य, सलज्ज, निर्लज्ज, स्वेच्छा, विवशता।
चार, एकार्थक प्रतीत होने वाले शब्द words apparently similar in meaning. Hindi भाषा में शब्दों का असीमित भंडार है। अनेक शब्द एक जैसे लगते हैं, किंतु अर्थ की दृष्टि से उनमें बहुत अंतर होता है। भ्रमवश हम एक स्थान पर दूसरे का प्रयोग कर लेते हैं, किंतु सूक्ष्म दृष्टि से विचार करने पर अंतर स्पष्ट हो जाता है। विद्यार्थियों के लिए बहुत ज़रूरी है कि वे उनके अंतर को जानें तथा उपयुक्त शब्दों का ही प्रयोग करें। हिंदी में इस प्रकार के कुछ प्रचलित शब्द युग्मों की जानकारी नीचे दी जा रही है। अधिक पर्याप्त, अधिक आवश्यकता से ज़्यादा, पर्याप्त आवश्यकता के अनुरूप। अध्यक्ष, सभापति, अध्यक्ष किसी संस्था का स्थायी प्रधान, सभापति किसी कार्यक्रम या सभा का प्रधान। अनिवार्य, आवश्यक, अनिवार्य जिसके बिना संभव न हो, आवश्यक, ज़रूरी। अनुभव, अनुभूति, अनुभव व्यवहार से प्राप्त ज्ञान, अनुभूति चिंतन या संवेदन से प्राप्त बोध। पाँच, अनुरोध, प्रार्थना, अनुरोध आग्रह पूर्वक विनती करना, प्रार्थना विनय पूर्वक निवेदन करना। अनुसंधान, आविष्कार, अन्वेषण, अनुसंधान अज्ञात तथ्यों का ज्ञान प्राप्त करना, आविष्कार नई वस्तु या मशीन का निर्माण, अन्वेषण किसी छिपी हुई वस्तु को ढूंढना। अपराध, पाप, अपराध गैरकानूनी कर्म, पाप अनैतिक कर्म। अभिनंदन, स्वागत, अभिनंदन विधिवत सम्मान, स्वागत किसी के आने पर सम्मान प्रकट करना। अभिमान, अहंकार, अभिमान अपनी संपत्ति या श्रेष्ठता के कारण स्वयं को बड़ा समझना। अहंकार झूठा घमंड। अमूल्य, बहुमूल्य, अमूल्य जिसका मूल्य आंका न जा सके, बहुमूल्य बहुत कीमती। अवस्था, आयु, अवस्था वय या उम्र, आयु संपूर्ण जीवन काल। अस्त्र, शस्त्र, अस्त्र फेंक कर चलाया जाने वाला हथियार, शस्त्र हाथ में लेकर चलाया जाने वाला हथियार। अज्ञ, अनभिज्ञ, अज्ञ जिसे कुछ ज्ञान न हो, मूर्ख, अनभिज्ञ जिसे किसी विशेष तथ्य की जानकारी न हो। आधि, व्याधि, आधि मानसिक कष्ट, व्याधि शारीरिक कष्ट। आज्ञा, आदेश, अनुमति, आज्ञा बड़ों द्वारा छोटों को कुछ करने को कहना, आदेश अधिकारी द्वारा अधीनस्थों को निर्देश, अनुमति किसी कार्य के लिए सहमति देना।
इच्छा, लालसा, इच्छा किसी वस्तु को पाने की स्वाभाविक चाह, लालसा, चाह की तीव्रता। उद्योग, प्रयास, उद्योग, मेहनत, प्रयास, कोशिश। उपहास, परिहास, उपहास किसी की हँसी उड़ाना, परिहास, हँसी विनोद करना मनोरंजन के लिए। कष्ट, क्लेश, कष्ट सभी प्रकार के दुख, क्लेश, मानसिक दुख। कार्य, कर्तव्य, कार्य सामान्य आवश्यक कर्म, कर्तव्य करणीय कार्यों को करने की ज़िम्मेदारी। कृपा, दया, कृपा अपने से छोटों को सुखी करने की भावना, दया दुखियों की सहायता करने की भावना। खेद, शोक, खेद गलती करने पर दुख प्रकट करना, शोक किसी की मृत्यु पर दुख प्रकट करना। दुर्गम, अगम, दुर्गम जहाँ पहुँचना कठिन हो, अगम जहाँ पहुँचना संभव न हो। न्याय, निर्णय, न्याय सच झूठ का सही सही फैसला, निर्णय, फैसला चाहे वह सही हो या गलत। निंदा, आलोचना, निंदा, बुराई, आलोचना, गुण और दोष प्रकट करना। पत्नी, स्त्री, पत्नी किसी की विवाहिता स्त्री, स्त्री कोई भी नारी। पुत्र, बालक, पुत्र अपना बेटा, बालक कोई भी बच्चा। पुरस्कार, पारितोषिक, पुरस्कार अच्छे कार्य का इनाम, पारितोषिक प्रतियोगिता में जीतने पर जीता गया इनाम। प्रेम, प्रणय, परिणय, प्रेम लगाव के कारण उत्पन्न अपनेपन की भावना, प्रणय पति पत्नी या प्रेमी प्रेमिका का आपसी लगाव, परिणय, विवाह। भ्रमण, पर्यटन, भ्रमण घूमना फिरना, पर्यटन घूमने की इच्छा से देश विदेश में जाना। भ्रम, संदेह, भ्रम मिथ्या ज्ञान, संदेह अनिश्चय की स्थिति। मत, धर्म, संप्रदाय, मत एक विचार को मानने वाला समूह, धर्म कर्तव्य अकर्तव्य बताने वाले नियम, संप्रदाय किसी धार्मिक मत को मानने वाला समूह। लोभ, तृष्णा, लोभ कुछ पाने की इच्छा से अभिभूत होना, तृष्णा अधिक से अधिक पाने की तीव्र लालसा। वात्सल्य, स्नेह, वात्सल्य पुत्रादि छोटों के प्रति प्यार, स्नेह बराबर वालों के प्रति प्रेम। विलाप, प्रलाप, विलाप शोक या वियोग में रुदन करना, प्रलाप मानसिक विकार के कारण पागलों के समान बकना। श्रद्धा, भक्ति, श्रद्धा अपने से बड़ों या गुणियों के प्रति पूज्य भाव, भक्ति ईश्वर या देवता के प्रति पूज्य भाव।
श्रम, परिश्रम। श्रम केवल शारीरिक शक्ति से काम करना, परिश्रम शरीर और मन से कोई भी काम करना। संतोष, तृप्ति। संतोष जितना मिले उसी में खुश रहना, तृप्ति इच्छा की पूर्ति होना। सहयोग, सहायता। सहयोग एक दूसरे की आपसी सहायता, सहायता एक द्वारा दूसरे की मदद। सुख, आनंद। सुख लाभकारी स्थिति में प्रसन्न होना, आनंद ईर्ष्या द्वेष से मुक्त प्रसन्नता की स्थिति। ग्लानि, लज्जा, संकोच। ग्लानि किए हुए कुकर्म पर पछतावा, लज्जा अनुचित कार्य करने पर संकोच होना या लजाना, संकोच किसी कार्य को करने में हिचकिचाना। अनबन, खटपट। अनबन, मनमुटाव, खटपट छोटा मोटा झगड़ा। पांच समरूपी भिन्नार्थक शब्द, pairs of similar words distinguished. Hindi भाषा में कुछ ऐसे शब्द भी पाए जाते हैं जो उच्चारण की दृष्टि से बहुत मिलते जुलते हैं, परंतु उनके अर्थों में भिन्नता होती है। कभी-कभी प्रयोगकर्ता उन्हें एक ही मान बैठते हैं। इस प्रकार के शब्दों को समरूपी भिन्नार्थक शब्द कहते हैं। जैसे अवधि और अवधि। अवधि का अर्थ है समय या सीमा, जबकि अवधि अवध प्रदेश की बोली का नाम है। नीचे कुछ ऐसे ही शब्द दिए जा रहे हैं। अनल, अनिल, अचल, अचला। शब्द अर्थ। अंश, भाग, अंश, कंधा। अकथ, जो कहा न जा सके, अथक, बिना थके। अचर, जड़, अचिर, शीघ्र। अचल, पर्वत, अचला, पृथ्वी। अभय, निडर, उभय, दोनों। अभिराम, सुंदर, अविराम, निरंतर। अर्ध, आधा, अर्घ्य, पूजा करना। अली, भवरा, अली, सखी। उदार, विशाल, उदर, पेट। और, तरफ, और, तथा। उपयुक्त, ठीक, उपर्युक्त, ऊपर कहा गया। कीट, कीड़ा, कटी, कमर। अणु, कण, अनु, पीछे। अतल, गहरा, अतुल, काफी, बड़ा, अति, बहुत, इति, समाप्त। आकर, खान, आकार, आकृति।
अनल, आग, अनिल, वायु। अन्न, अनाज, अन्य, दूसरा। अपकार, बुरा, उपकार, भला। अपेक्षा, आवश्यकता, उपेक्षा, तिरस्कार। कृपाण, तलवार, कृपण, कंजूस। नियत, तय, नियत, इच्छा। निर्जर, देवता, निर्झर, झरना। चरम, अंतिम, चर्म, चमड़ा। पता, ठिकाना, पत्ता, पत्र। जलद, बादल, जलज, कमल। ज्वर, बुखार, ज्वार, उफान, समुद्र में। तप, तपस्या। अवधि, समय, अवधि, अवध की भाषा। अविलंब, शीघ्र, अवलंब, सहारा, अवस्था, दशा, व्यवस्था, प्रबंध। कर्म, काम, क्रम, व्यवस्था, आगम, शास्त्र, अगम, जहाँ जाना संभव न हो, आदि, आरंभ, आदि, अभ्यस्त, आवास, निवास, आभास, झलक। आसन, बैठने का स्थान, आसन्न, निकट। धरा, धरती, धारा, प्रवाह। ग्रह, नक्षत्र, गृह, घर। चपला, बिजली, चपल, तेज। नीर, जल, नीड़, घोंसला। मूल, जड़, मूल्य, कीमत। परिणाम, फल, परिमाण, मात्रा। परिहार, त्याग, प्रहार, चोट। परुष, कठोर, पुरुष, नर। कपट, छल, कपाट, द्वार। करोड़, सौ लाख, क्रोड क्रोड, गोद। कली, कलयुग, कली, फूल का आरंभिक रूप। भव, संसार, भव्य, महान, विशाल। कांति, चमक, क्रांति, परिवर्तन। कुपथ, कुमार्ग, कुपथ्य, अनुचित भोजन। कुल, वंश, कूल, किनारा। कोर, एक टुकड़ा, कौर, ग्रास। बदन, शरीर, वदन, मुख। भवन, मकान, भुवन, संसार। भारती, सरस्वती, भारतीय, हिंदुस्तानी। चिर, देर, चीर, वस्त्र। पथ, रास्ता, पथ्य, बीमार का भोजन।
रक्त, खून, रिक्त, खाली, लक्ष्य, उद्देश्य, लक्ष्य, लाख, वारिद, मेघ, वारिधि, समुद्र, तरंग, लहर, तुरंग, घोड़ा, पानी, हाथ, पानी, जल, प्रणय, दाम्पत्य प्रेम, परिणय, विवाह, सती, पवित्र स्त्री, शती, शताब्दी, पवन, हवा, पावन, पवित्र, द्रव, तरल पदार्थ, द्रव्य, धन, पदार्थ, व्याकरण, भाषा शास्त्र, वैयाकरण, व्याकरण जानने वाला, प्रसाद, कृपा, प्रासाद, महल, तरणी, नौका, तरुणी, युवती, दिन, दिवस, दीन, गरीब, प्रमाण, सबूत, प्रणाम, नमस्कार, समान, बराबर, सम्मान, इज़्ज़त। छह अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। लेखन को संक्षिप्त और प्रभावशाली बनाने के लिए प्राय अनेक शब्दों के स्थान पर किसी एक शब्द का प्रयोग किया जाता है, जैसे राजेश धन का दुरुपयोग करता है। इसके स्थान पर यदि राजेश अपव्ययी है लिखें तो यह अधिक प्रभावशाली होगा। इसी प्रकार के कुछ उदाहरण निम्नलिखित हैं। जल में विचरण करने वाला जलचर, जो शाक खाता हो शाकाहारी। अनेक शब्द, वाक्यांश, एक शब्द, जिसकी कल्पना न की जा सके अकल्पनीय, जिसको देखना संभव नहीं है अदृश्य, जिसके माता-पिता न हो अनाथ, जिसका कोई शत्रु न हो अजात शत्रु, जिसकी कोई उपमा न हो अनुपम, जो परीक्षा में उत्तीर्ण न हो अनुत्तीर्ण, जो पढ़ा लिखा न हो अनपढ़, जो बीत चुका हो अतीत, कानून के विरुद्ध अवैध, जिसके आने की तिथि ज्ञात न हो अतिथि, जो अनुकरण करने योग्य है अनुकरणीय, जिस पर विश्वास किया जा सके विश्वसनीय, जो व्यक्ति किसी बालक की देखरेख करता है अभिभावक, जिसकी पत्नी मर गई हो विधुर, जिसका वर्णन किया जा सके वर्णनीय, जो शरण में आया हो शरणागत, जो पढ़ा लिखा हो शिक्षित, श्रम करके जीने वाला श्रमिक, जो व्यक्ति काम से जी चुराता है कामचोर, जो जन्म से अंधा है जन्मांध, जिसमें जानने की इच्छा हो जिज्ञासु, तप करने वाला तपस्वी, जिसमें दया हो दयालु, अभी-अभी जिसका जन्म हुआ हो नवजात।
जिसके पास धन न हो, निर्धन, जहाँ कोई आदमी न रहता हो, निर्जन, जिसे पढ़ा जा सके, पठनीय, पाप करने के बाद स्वयं दंड पाना, प्रायश्चित, जो किसी के पक्ष में न हो, निष्पक्ष, रास्ता दिखाने वाला, पथ प्रदर्शक, दो सप्ताह में एक बार होने वाला, पाक्षिक, जो मांस आदि खाता हो, मांसाहारी, अपना ही स्वार्थ चाहने वाला, स्वार्थी, सप्ताह में एक बार होने वाला, साप्ताहिक, सब कुछ जानने वाला, सर्वज्ञ, जिसका आचार अच्छा हो, सदाचारी, जो स्मरण करने योग्य है, स्मरणीय, जो अपने बल पर निर्भर हो, स्वावलंबी, साथ साथ पढ़ने वाला छात्र, सहपाठी, हिंसा करने वाला, हिंसक, जिसके तीन कोण हो, त्रिकोण, जिसका वर्णन न किया जा सके, अवर्णनीय, जिसका स्पर्श करना वर्जित हो, अस्पृश्य, जो नियम से न हो, अनियमित, जो बात कही न जा सके, अकथनीय, जिसका पति मर चुका हो, विधवा, जो पहले पढ़ा न गया हो, अपठित, अपनी हत्या स्वयं करना, आत्महत्या, जो अकेला है, एकाकी, जो पुरुष कविता लिखता है, कवि, जो स्त्री कविता लिखती है, कवयित्री, जो चक्र धारण करता है, चक्रधारी, जो नष्ट होने वाला हो, नश्वर, जिसे कभी लज्जा न आती हो, निर्लज्ज, जो दया का पात्र हो, दयनीय, ईश्वर को न मानने वाला, नास्तिक, जिसके हृदय में दया न हो, निर्दय, जिसने कोई अपराध न किया हो, निरपराध, पूजा के योग्य, पूजनीय, जो किसी से न डरे, निडर, आंख से परे, परोक्ष, जो घर आदि की रखवाली करता है, पहरेदार, जो दूसरों पर उपकार करता है, परोपकारी, जो मार्ग दिखाता हो, मार्गदर्शक, जो बोल न सके, मूक, जो मन से संबंधित है, मानसिक, मर्म को छूने वाला, मर्म स्पर्शी, जिसके नीचे रेखा लगी हो, रेखांकित, शक्ति के अनुसार यथाशक्ति, जो लोगों को प्रिय हो, लोकप्रिय, जो मांस न खाता हो, शाकाहारी।
A. Take the correct answer.